नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री bageshwardhamsarkar, जय हो श्री बालाजी महाराज की, जय हो श्री सन्यासी बाबा की। तो दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि नागपुर विवाद के बाद बागेश्वर धाम सरकार एक बार फिर से मुंबई में बागेश्वर बालाजी का दिव्य दरबार लगाने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी दो दिन का महादिव्य दरबार मुंबई महाराष्ट्र में लगाने जा रहे हैं बिना टोकन नंबर के। नागपुर विवाद के बाद धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर से मुंबई में बागेश्वर बालाजी सरकार का दिव्य दरबार लगाने जा रहे हैं। आगे हम आपको बताते हैं कि दिव्य दरबार कब और कहाँ लगाया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि एक बार फिर मुंबई की धरती पर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री महादिव्य दरबार लगाने जा रहे हैं। नागपुर विवाद के बाद पहली बार मुंबई में दिव्य दरबार 18 मार्च और 19 मार्च को बिना टोकन नंबर के लगाया जाएगा। दिव्य दरबार शाम 5 बजे से रात्रि 9 बजे तक रखा गया है। समय में थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है, इसलिए समय से पहले ही आप वहां पर पहुंच सकते हैं और दिव्य दरबार का आनंद ले सकते हैं। साथ ही अपनी जो भी मनोकामना है वह भी पूर्ण करवा सकते हैं बागेश्वर धाम सरकार के द्वारा। और साथ ही आपको बता दें कि 18 मार्च व 19 मार्च को बिना टोकन नंबर के लगाया जाएगा यह दिव्य दरबार। इसमें आपको कथा सुनने को नहीं मिलेगी, केवल दिव्य दरबार ही इस दिन लगाया जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि दिव्य दरबार महाराष्ट्र में कहाँ पर लगेगा। दिव्य दरबार स्थान आपको बता देते हैं, S K stone ground, Mira Bhayandar road, पूर्व मीरा रोड, थाने, महाराष्ट्र में यह दिव्य दरबार लगने जा रहा है। और साथ ही अगर आप दिव्य दरबार में पहुंच नहीं सकते हैं तो आप इन्हें यूट्यूब और फेसबुक के माध्यम से भी देख सकते हैं। इसके लिए आपको बागेश्वर धाम सरकार के ऑफिशियल चैनल bageshwardhamsarkar पर जाकर देखना होगा। तो देखा दोस्तों आपने कैसे गजब की महिमा है बागेश्वर धाम सरकार की। कितने भारी विवादों में फंसने के बाद भी बागेश्वर धाम सरकार हनुमान जी की, bageshwardhamsarkar बालाजी की शक्ति नहीं छोड़ रहे, भक्ति नहीं छोड़ रहे हैं। और साथ ही आपको बता दें कि सनातन धर्म की ध्वजा भी नहीं त्याग रहे हैं, क्योंकि बागेश्वर धाम सरकार का कहना है कि हिंदू राष्ट्र जब तक नहीं बन जाएगा तब तक वह रुकेंगे नहीं, थकेंगे नहीं। तो एक बार आप भी जयकारा लगा दीजिए, जय श्री राम, जय श्री बागेश्वर धाम सरकार, जय हो श्री बालाजी महाराज की।